अच्छा बच्चों, मुझे कुछ ऐसे अप्लायंसेस के नाम बताइए जिसको ILECTRICITY देने पर वो घूमने लगते हैं, यानी कि हम स्विच ऑन करते हैं और वो घूमना चालू करते हैं। जरूर आपके दिमाग में पंखा आया होगा या मिक्सी या फिर वॉशिंग मशीन, क्योंकि जब भी इसमें हम ILECTRICITY प्रोवाइड करते हैं ये घूमना स्टार्ट कर देते हैं। अच्छा बताओ, ये कैसे घूमते होंगे? इनमें ऐसा क्या होता होगा जो इनको घुमाता है? तो इनमें लगा होता है विद्युत मोटर। और पता है ये विद्युत मोटर कंप्यूटर और रेफ्रिजरेटर जैसे उपकरणों में भी लगा होता है, लेकिन शायद ये उदाहरण आपके दिमाग में नहीं आए होंगे। एक्चुअली विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण है जो कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, यानी कि इलेक्ट्रिक मोटर एक ऐसा डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अब यहाँ पर वस्तुएँ घूम रही हैं, घूम रही है मतलब वो कैसी यांत्रिक ऊर्जा है? वो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी है, घूर्णी गतिज ऊर्जा, क्योंकि वहाँ पर वो अपने अक्ष पे घूमने का काम कर रहे हैं। तो गतिज ऊर्जा तो है, पर वो कैसी गतिज ऊर्जा है? घूर्णी गतिज ऊर्जा। तो स्पष्ट शब्दों में हम कहें तो विद्युत मोटर एक ऐसा उपकरण है जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी यानी कि विद्युत ऊर्जा को घूर्णी गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। एक्चुअली ये विद्युत मोटर इसी सिद्धांत पे कार्य करता है कि जब हम किसी धारावाही चालक तार को किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर बल लगता है। बच्चों, यदि हम एक सिंगल चालक तार लें और उसे किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखें तो उस पर लगने वाले बल का मान इतना अधिक नहीं होता, या यूँ कहें कि उसमें विस्थापन इतना अधिक नहीं होता। तो उसमें अधिक बल लगाने के लिए या उसमें अधिक बल को महसूस करने के लिए उस तार में से बहने वाली धारा के मान को बढ़ाना होता है, जो कि खतरनाक हो सकता है, क्योंकि अत्यधिक धारा से यदि हम कोई प्रयोग करते हैं या यूज करते हैं तो वो हमारे लिए सुरक्षित नहीं होता। तो हम क्या करते हैं कि एक सिंगल तार ना लेके हम तार की फेरे ले लेते हैं, मतलब बहुत सारे तार ले लेते हैं। तो एक सिंगल तार से बहने वाली धारा के कारण जो प्रभाव उत्पन्न होता है, अगर हम बहुत सारे तार ले रहे हैं तो जितने तार ले रहे हैं वो प्रभाव उसका उतना गुणा बढ़ जाता है, यानी बल का मान उतना गुणा बढ़ जाएगा। इसलिए हम यहाँ पर एक सिंगल तार ना लेकर हम तार के फेरे ले लेते हैं और इस तार के फेरे को हम चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं। इसका मतलब मोटर के दो मुख्य भाग होते हैं, पहला तो चुंबकीय क्षेत्र, वो किससे प्रोवाइड किया जाएगा? चुंबकों की सहायता से। चुंबकों के दो ध्रुव होंगे, एक उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, जिसकी सहायता से एक स्ट्रॉन्ग चुंबकीय क्षेत्र प्रोवाइड किया जाता है। यानी कि जो चुंबकीय ध्रुव लिए जाते हैं वो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, ताकि स्ट्रांग चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया जा सके। अब जो चालक तार ली जाएगी वो सिंगल ना लेकर, मैंने बताया कि बहुत सारे फेरों वाली होगी, ताकि उसमें जो बल उत्पन्न हो रहा है उसके प्रभाव को बढ़ाया जा सके। और इसीलिए हम एक तांबे की तार लेते हैं जिसको एल्यूमिनियम के आयताकार फ्रेम में लपेट देते हैं और आयताकार कुंडली तैयार हो जाती है। और इस आयताकार कुंडली को हम आर्मेचर का नाम देते हैं। और जब इस आर्मेचर को इस चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो इस पर बल कार्य करता है। अब इसको एक एनिमेशन के जरिए हम समझने की कोशिश करेंगे कि जब आयताकार कुंडली को इस चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाएगा तो इसमें किस प्रकार से बल काम करेगा और ये बल किस प्रकार इसमें घूर्णी गति उत्पन्न करेगा। क्योंकि हम देख रहे थे कि केवल चालक तार था तो उसमें विस्थापन हो रहा था, पर यहाँ पर घूर्णन होना है, गति को घूर्णी होना है, तो इसीलिए ही हम लोग यहाँ पर आयताकार रूप में फ्रेम को लेते हैं। जब मैंने आपको बोला कि हम फेरे बना रहे हैं तो फेरे तो वृत्तीय भी हो सकते हैं, पर आयताकार बनाने का एक विशेष मकसद होता है, महत्व होता है। ये जो आयताकार कुंडली होती है, इनमें दो भुजाएं आपस में परस्पर समांतर होती हैं और इन्हीं भुजाओं में लगने वाला बल, बल युग्म का निर्माण करता है। और जब बल युग्म यानी कि दो बल जो परिमाण में बराबर और विपरीत दिशा में हो, साथ-साथ उनकी क्रिया रेखा भी अलग-अलग हो, मतलब वो एक ही लाइन में काम नहीं करेंगे बल्कि अलग-अलग लाइन पे काम कर रहे हैं, उनकी क्रिया रेखा यदि अलग हो तो वो किसी भी वस्तु में घूर्णी गति उत्पन्न कर सकते हैं। यदि ये बल एक ही क्रिया में काम करेंगे तो वो घूर्णी गति उत्पन्न नहीं करते, बल्कि वो एक दूसरे को कैंसल कर देते हैं। तो हम इस एनिमेशन के जरिए देखेंगे कि कौन सी भुजा में बल युग्म घूर्णी गति उत्पन्न कर रहे हैं और कौन सी दो भुजाओं में बल उत्पन्न हो रहे हैं और एक दूसरे को नगण्य कर रहे हैं।
बच्चों, हम मोटर का कंस्ट्रक्शन देखते हैं। किसी भी मोटर में दो मुख्य भाग होते हैं, एक चुंबकीय क्षेत्र जिसको हमने इस चुंबक के दो ध्रुव एन और एस की सहायता से प्रोड्यूस किया है। ये एक स्ट्रॉन्ग चुंबकीय क्षेत्र प्रोड्यूस कर रहा है और हमने यहाँ पे तांबे के कई फेरे लिए हैं जिसे आयताकार रूप में बनाया गया है और इसे हम आर्मेचर के नाम से जानते हैं। एक्चुअली बच्चों, ये आर्मेचर तांबे की आयताकार कुंडली होती है जिसे एल्युमिनियम के फ्रेम में लपेटकर बनाया जाता है। यदि इस फ्रेम को हम देखें तो इसमें आपको दो भुजाएँ गुलाबी और नीले रंग की नजर आ रही है। ये दोनों भुजाओं की लंबाई समान है, जबकि आपको दो भुजाएँ समान रंग यानी कि नारंगी रंग में नजर आ रही है। ये दोनों भुजाओं की लंबाई समान है। जब इसमें धारा प्रवाहित की जाएगी तो धारा प्रवाह के कारण चुंबकीय क्षेत्र में रखे होने के कारण इन भुजाओं पर बल कार्य करेगा, जिसकी दिशा हम फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम के अनुसार दे सकते हैं। यदि हम इस आर्मेचर में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में धारा को प्रवाहित करते हैं, जैसा कि इस चित्र में तीर के निशान के द्वारा दर्शाया जा रहा है, यदि हम गुलाबी भुजा में लगने वाले बल की दिशा देखें तो फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम के अनुसार हम सबसे पहले अपने अंगूठे, तर्जनी और मध्यमा को एक दूसरे के परस्पर लंबवत स्ट्रेच करेंगे, जिसमें कि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, मध्यमा धारा की दिशा और अंगूठा लगने वाले बल की दिशा को बताता है। इसके अनुसार गुलाबी वाले तार में लगने वाले बल की दिशा ऊपर की ओर होगी, यानी कि आपके कॉपी के कागज तल के लंबवत ऊपर की ओर। जबकि हम नीले वाले तार में बल की दिशा देखें तो ये फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार आपकी कॉपी के कागज तल के लंबवत नीचे की ओर होगी। ये दोनों ही बल का मान समान होगा और ये दोनों ही बल एक दूसरे के विपरीत हैं। एक ऊपर की ओर कार्य कर रहा है, दूसरा नीचे की ओर। यदि हम इसको एक तख्ती द्वारा समझें, यदि एक तख्ती को आप एक साइड से ऊपर की ओर उठाने का प्रयास करें और दूसरे साइड से नीचे की ओर उसको खींचने का प्रयास करें तो हम देखेंगे कि ये तख्ती एक डायरेक्शन में रोटेट कर रही है। सेम यहाँ पर भी इस गुलाबी वाले तार में ऊपर की ओर बल कार्य कर रहा है, जबकि नीले वाले तार में नीचे की ओर बल कार्य कर रहा है, जिसके कारण ये फ्रेम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यानी कि घड़ी की सुई की दिशा में घूमने का प्रयास करेगा। यहाँ पर हम दोनों नारंगी भुजाओं पे लगने वाले बल को देखते हैं। इन दोनों ही भुजाओं में लगने वाला बल का मान शून्य होगा, क्योंकि ये दोनों ही भुजाएं इस चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हैं और इसीलिए यहाँ पर कोई भी बल कार्य नहीं करेगा और इसके कारण ये आर्मेचर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमने का प्रयास करेगा और इस तरीके से ये आर्मेचर इस चुंबकीय क्षेत्र में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। लेकिन जैसे ही ये आर्मेचर इस चुंबकीय क्षेत्र में एक अर्ध चक्र घूमता है, अब हम देखेंगे इस गुलाबी तार में लगने वाले बल की दिशा फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम के अनुसार ऊपर की ओर हो जाएगी, जबकि नीले वाले तार में लगने वाले बल की दिशा अब नीचे की ओर हो जाएगी। इसका मतलब इस कंडीशन में अब आर्मेचर विपरीत दिशा में रोटेट करना शुरू करेगा, यानी कि घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करना प्रारंभ करेगा। और ऐसा यदि हुआ तो हमारा मोटर कार्य नहीं करेगा, क्योंकि मोटर एक ऐसी युक्ति है जिसमें धारा प्रवाहित करने पर वो एक ही दिशा में रोटेट करती है और यहाँ पर अर्ध चक्र के बाद रोटेशन विपरीत दिशा में होगा। तो हमें कुछ ऐसा अरेंजमेंट करना है कि जिससे ये रोटेशन कंटिन्यूअस एक ही डायरेक्शन में हो। बच्चों, इस चित्र में मैंने आगे का सर्किट कहीं नहीं बताया था, सिर्फ यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र और एक आर्मेचर बनाया था, जबकि एक मोटर में एक सर्किट होता है जिसकी सहायता से विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है। तो यहाँ पर इस सर्किट को हम आगे कंप्लीट करते हैं। इस सर्किट को कंप्लीट करने के लिए हमने तार की सहायता से एक बैटरी जोड़ा है, यानी कि एक विद्युत स्रोत लगाया है। और विद्युत स्रोत को भी सीधे हम तार से इस आर्मेचर में नहीं जोड़ते, बल्कि हम यहाँ पर विभक्त वलय का यानी कि स्लिप रिंग्स का सहायता लेते हैं। स्लिप रिंग की सहायता से इसमें इस आर्मेचर की दोनों भुजाओं को जोड़ दिया जाता है। ये जो स्लिप रिंग है यानी कि विभक्त वलय, इसे भी तार से डायरेक्ट हम बैटरी से नहीं जोड़ते, बल्कि हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं कार्बन ब्रश का। ये कार्बन ब्रश तारों की सहायता से बैटरी से फिक्स होते हैं, ये अपनी जगह पे स्थिर रहते हैं और ये इस विभक्त वलय को सिर्फ टच करते होते हैं, यानी कि ये विभक्त वलय के साथ घूमेंगे नहीं, केवल इसको टच करेंगे ताकि इससे सर्किट कंप्लीट रहे और धारा इसमें से कंटिन्यूअसली प्रवाहित हो सके। अब यदि हम इसके आगे का सर्किट देखें, मान लीजिए धारा यहाँ पर बैटरी के प्लस सिरे से प्रवाहित हो रही है और इस कार्बन ब्रश के जरिए, इस पिंक तार के जरिए इस भुजा पिंक, इस पिंक वाली भुजा से नीली वाली भुजा की ओर प्रवाहित हो रही है और उसके बाद नीले वाले वलय से इस कार्बन ब्रश से होते हुए बैटरी के माइनस सिरे पर आ रही है। जब आर्मेचर एक आधा चक्र लगाता है, उस कंडीशन में हम देखेंगे कि ये जो विभक्त वलय की स्थिति है ये अब चेंज हो चुकी है। गुलाबी वाला विभक्त वलय अब राइट हैंड साइड वाले कार्बन ब्रश को टच कर रहा है, जबकि नीला वाला विभक्त वलय लेफ्ट हैंड साइड वाले कार्बन ब्रश को टच कर रहा है और इसी कारण ही यहाँ पर धारा की दिशा में परिवर्तन हो गया है। अब यहाँ से हम देखें तो धारा बैटरी के धन सिरे से प्रवाहित होते हुए नीले वाले विभक्त वलय से होते हुए नीले तार से बहते हुए गुलाबी वाले तार में प्रवाहित होते हुए इस गुलाबी वाले विभक्त वलय से राइट वाले कार्बन ब्रश से होते हुए ये इस बैटरी के ऋण सिरे पर आकर मिल रही है। यानी कि आर्मेचर में धारा की दिशा चेंज हो चुकी है। जबकि बैटरी से जुड़े वाले सर्किट को देखें तो यहाँ पे धारा की दिशा वही है, लेकिन आर्मेचर में धारा की दिशा चेंज हो चुकी है और इसके कारण ही ये आर्मेचर एक ही डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। और इस प्रकार हम देखें तो मोटर में कंटिन्यूअसली एक ही डायरेक्शन में आर्मेचर रोटेट करता है। और इस प्रकार यदि हम इसका फास्ट रोटेशन मूवमेंट देखें तो हर बार आप देखेंगे कि एक अर्ध चक्र के बाद इस आर्मेचर में धारा की दिशा चेंज हो रही है और इस पर लगने वाले बल की दिशा समान है। और इस तरह से यह डीसी मोटर कार्य करता है।
तो इस प्रकार बच्चों, हमने विद्युत मोटर की संरचना देखी और उसकी कार्यविधि देखी। और ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि विद्युत मोटर क्या है, इसकी संरचना एवं कार्यविधि बताइए। तो बच्चों, इस एनिमेशन के जरिए आपने देखा कि किस तरीके से मोटर कार्य करता है। बच्चों, ये मोटर आप अपने लैब में भी बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होगी, इसे कैसे बनाया जा सकता है, आइए एक एक्टिविटी द्वारा देखते हैं।
बच्चों देखिए, हमारे पास यहाँ पर एक विद्युत मोटर है। विद्युत मोटर फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार कार्य करता है। इसमें ये दो तारें हमें दिखाई दे रही हैं, इनकी सहायता से हम यहाँ विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे। और यहाँ पर है चुंबक, चुंबक यहाँ पर लगा हुआ है, तो चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा होगी वो लंबवत ऊपर की ओर, और विद्युत धारा प्रवाहित होगी इस तार से इस तार की ओर, तो ये मध्यमा के माध्यम से दिखाएँगे और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तर्जनी के माध्यम से। तो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार यदि ये देखिए तांबे की तार से बनी हुई ये कुंडली है जिसे हम धारावाही चालक के रूप में उपयोग कर रहे हैं। तो धारावाही चालक पर जो लगने वाला बल है उसकी दिशा अंगूठे की दिशा पे होनी चाहिए। तो चलो हम विद्युत धारा प्रवाहित करके देखते हैं। ये देखिए, जो विद्युत धारा का जो प्रवाह है वो विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा ये थी, तो जो बल लग रहा है वो अंगूठे की दिशा में लग रहा है, तभी यह कुंडली अंगूठे की दिशा में गति कर रही है।
इस प्रकार विद्युत मोटर जो है वो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार कार्य करता है और साथ ही विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा जो है वो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है।
बच्चों, जब वैज्ञानिक हैंस क्रिश्चियन ऑस्टेड ने धारा के चुंबकीय प्रभाव के बारे में बताया, मतलब जब उन्होंने ये बताया कि जब किसी चालक तार से धारा प्रवाहित होती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। उसके बाद कई वैज्ञानिकों के मन में ये सवाल उठ रहे थे कि जब धारा से चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है तो क्या चुंबकीय क्षेत्र के कारण विद्युत धारा उत्पन्न की जा सकती है? और इसी प्रश्न ने वैज्ञानिक माइकल फैराडे को कई प्रयोग करने पर मजबूर कर दिया और उन्होंने एक कुंडली ली और एक चुंबक लिया और इसकी सहायता से इन्होंने चुंबकीय क्षेत्र से विद्युत धारा उत्पन्न करने का प्रयास किया। इन्होंने अपने प्रयोग में एक सिंगल तार नहीं लिया, बल्कि तार का एक बंद परिपथ लिया, क्योंकि बंद परिपथ में ही तो धारा प्रवाहित होती है। और उन्होंने एक सिंगल परिपथ नहीं लिया, बल्कि तार के कई फेरे लिए, ताकि उसके द्वारा जो अवलोकन प्राप्त हो वो स्ट्रांग हो, यानी कि जो प्रभाव हम देखें वो स्पष्ट हो। और धारा के मौजूदगी का पता लगाने के लिए उन्होंने गैल्वेनोमीटर यानी कि धारा मापी का इस्तेमाल किया, क्योंकि धारा मापी एक ऐसा उपकरण है जो किसी भी परिपथ में बहने वाली धारा की दिशा और उसका मान दोनों बताता है। जब माइकल फैराडे इस कई फेरे वाली कुंडली और चुंबक के साथ प्रयोग कर रहे थे तो उन्हें कोई भी एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं मिल रहे थे। तो उन्होंने गुस्से में आकर इस चुंबक को उठाकर फेंक दिया और जब चुंबक कुंडली के बीचों बीच गिरी तो अचानक उस धारा मापी में विक्षेप प्राप्त हुआ और ये उनका सबसे पहला कदम था अपने प्रयोग की ओर। और उसके बाद उन्हें यकीन हो गया जरूर इस धारा का संबंध इस चुंबक से है, क्योंकि वहां पर कुंडली में कोई भी विद्युत स्रोत नहीं लगाया गया था, वहां पे कोई बैटरी या सेल का इस्तेमाल नहीं किया गया था, सिर्फ वहां पर कुंडली के साथ जुड़ा हुआ था धारा मापी और चुंबक को फेंकते ही उस धारा मापी में विक्षेप प्राप्त हुआ। तो यकीनन उस धारा का संबंध इस चुंबक से होगा। और फिर उन्होंने अपना प्रयोग आगे बढ़ाया। आइए इस एनिमेशन के जरिए हम जानते हैं कि माइकल फैराडे के प्रयोग क्या थे।
बच्चों, आपको याद होगा हमने एक क्रियाकलाप किया था जिसमें हमने देखा था कि जब किसी धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस चालक पर बल लगता है और वो चालक गति करने लगता है। चलिए अब हम एक और स्थिति पर विचार करते हैं जिसमें हम किसी चालक को यदि चुंबकीय क्षेत्र में घुमाएं तो क्या उसमें से धारा प्रवाह होगा?
चलिए इसके लिए एक क्रियाकलाप करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ अनेक फेरों वाली तांबे की कुंडली ली है और इसके दोनों सिरों को ये देखिए इस प्रकार एक गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया है। इस गैल्वेनोमीटर में देखिए अभी जो पॉइंटर है वो आपको स्थिर दिख रहा है और ये जीरो पर है, देख रहे हैं आप। चलिए अब हम क्या करेंगे, देखिए मेरे पास ये एक चुंबक है और इसके किसी भी एक ध्रुव को हम इस कुंडली के सिरे से अंदर बाहर करेंगे। आपको उस समय यह देखना है कि गैल्वेनोमीटर में क्या इसका कोई प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो हम इसको जो ध्रुव को सिरे से अंदर बाहर कर रहे हैं, देखिए आप गैल्वेनोमीटर की तरफ ध्यान दीजिए, देखिएगा क्या आपको कोई प्रभाव उसमें दिख रहा है, क्या हो रहा है, देखिए विक्षेप दिखाई दे रहा है ना। देखिए अब ये प्रक्रिया मैंने रोक दी, अब देखिए ये फिर से स्थिर हो गया। फिर से एक बार और करते हैं, देखिए क्या ध्यान से विक्षेप दिखाई दे रहा है। तो बच्चों ये क्यों हुआ? क्योंकि विद्युत धारा उत्पन्न हुई। और विद्युत धारा कैसे उत्पन्न हुई? हम जानते हैं कि चुंबक के जो ध्रुव हैं इनसे चुंबकीय बल रेखाएं निकलती हैं, और जब हम इसे कुंडली के सिरे से अंदर बाहर कर रहे थे तो चुंबकीय बल रेखाओं की जो संख्या है जो कि इस कुंडली से गुजर रही थी उनमें क्या हो रहा था, परिवर्तन हो रहा था। जब हम इस ध्रुव को कुंडली के पास ले जा रहे थे तो इससे निकलने वाली चुंबकीय बल रेखाएं जो कुंडली से गुजर रही हैं वो अधिक हो रही थी, और जब हम दूर ले जा रहे हैं तो गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या कम हो रही थी, जिसके कारण विद्युत धारा उत्पन्न हुई जो आपको गैल्वेनोमीटर में विक्षेप की तरह दिखाई दे रही थी। और ये जो धारा होती है ये प्रेरित धारा होती है। बच्चों हमने एक और क्रियाकलाप किया था जिसमें हमने कुंडली को गति कराई थी। तो यदि कुंडली गति करे या चुंबक गति करे, दोनों ही स्थितियों में धारा उत्पन्न होती है और वो होती है प्रेरित धारा, और इस घटना को हम कहते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण।
तो बच्चों, इस एनिमेशन से हमने जाना कि जब जब कुंडली और चुंबक के बीच में आपेक्षिक गति हो रही है, चाहे चुंबक चले चाहे कुंडली चले, चाहे दोनों एक दूसरे के पास चले या दोनों एक दूसरे से दूर चले, मतलब जब इनके बीच में आपेक्षिक गति होती है तब उस कुंडली में धारा प्रवाहित होती है। तो इस धारा को प्रेरित धारा के नाम से जानते हैं और इंग्लिश में इसे हम इंड्यूस्ड करंट के नाम से जानते हैं। और चुंबक और कुंडली के बीच में आपेक्षिक गति के कारण जो धारा प्रवाहित हो रही थी इसे हम विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नाम से जानते हैं, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब ये जो धारा प्रेरित हो रही थी यानी कि उत्पन्न हो रही थी बिना किसी विद्युत स्रोत के, केवल चुंबक और कुंडली के बीच में आपेक्षिक गति के कारण, इसकी दिशा फ्लेमिंग ने अपने राइट हैंड के रूल से दी।
फ्लेमिंग के राइट हैंड के नियम को समझने के लिए भी हम अपने अंगूठे, तर्जनी और मध्यमा को एक दूसरे के परस्पर लंबवत फैलाते हैं। ये तीनों ही अलग-अलग राशियों को दर्शाते हैं। यहाँ पर हम एस बी I के बदले एम बी I याद रखते हैं। एम मतलब डायरेक्शन ऑफ मोशन, यानी कि चालक की गति की दिशा। क्योंकि, अ, इस विद्युत चुंबकीय प्रेरण में हमने जाना कि या तो चुंबक गति करे या तो फिर कुंडली गति करे। तो यहाँ पर एम जो है वो चालक की गति की दिशा दर्शाती है, बी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और आई प्रेरित धारा की दिशा। अब यहाँ पर हम पहले अपने अंगूठे को, तर्जनी को और मध्यमा को एक दूसरे के परस्पर लंबवत स्ट्रेच कर लेते हैं। ये तर्जनी लेफ्ट हैंड वाले केस के जैसे ही ये चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाती है। अंगूठा ये दर्शाता है चालक की गति की दिशा। और यदि हम अपनी मध्यमा को स्ट्रेच करें इन दोनों के परस्पर लंबवत, तो ये मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को दर्शाती है। तो इस प्रकार हम चुंबकीय क्षेत्र में गति करते हुए चालक में प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात कर सकते हैं। और इलेक्-, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रेरण के सिद्धांत के आधार पर हम एक उपकरण बनाते हैं और इस उपकरण को हम जनरेटर या डायनेमो के नाम से जानते हैं। अब जनरेटर क्या होता है? आपने देखा होगा बच्चों, जब कोई फंक्शन होता है, शादी वगैरह होती है, तो लाइट चली जाती है, तो हम वहाँ पर बिजली वापस लाने के लिए एक उपकरण का इस्तेमाल करते हैं जिसको चालू करने से बहुत आवाज़ करता है और उसके बाद हमारे घरों की बिजली या जहाँ पर फंक्शन हो रहा है वहाँ की बिजली वापस आ जाती है और उस उपकरण को हम जनरेटर कहते हैं। एक्चुअली जनरेटर एक ऐसा उपकरण है जो कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है। अब देखे होंगे जनरेटर जब ऑन करते हैं तो खींच के उसको स्टार्ट किया जाता है। ये एक वैरायटी है जनरेटर की। आपने बड़े-बड़े ऑफिस में भी देखा होगा, जब बिजली चले जाती है तो हम जनरेटर को ऑन करते हैं। वहाँ पर हम केवल एक बटन की सहायता से जनरेटर को ऑन कर देते हैं और जब जैसे उसको ऑन किया जाता है उसके बाद हमारे ऑफिस की या घरों की बिजली वापस आ जाती है। तो वो, अ, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है, यानी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इस जनरेटर में भी दो मुख्य भाग होते हैं, एक चुंबकीय क्षेत्र और दूसरा आर्मेचर। जब आर्मेचर को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तो इस आर्मेचर में विद्युत धारा प्रेरित हो जाती है, जैसा कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से जानते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत से जानते हैं। और इस प्रकार यांत्रिक ऊर्जा यानी कि आर्मेचर घूम रहा है तो उसमें घूर्णी गतिज ऊर्जा है, उसकी यांत्रिक ऊर्जा है और वो कन्वर्ट हो जाती है विद्युत ऊर्जा में।
तो आइए एक एनिमेशन के जरिए इसको समझने की कोशिश करते हैं कि जनरेटर किस प्रकार कार्य करता है, इसके मुख्य भाग कौन-कौन से हैं।
पावर स्टेशन कैसे पूरे शहर के लिए ILECTRICITY उत्पन्न करते हैं? इनके अंदर बड़ी-बड़ी बैटरी तो होती नहीं है जिनके कारण ILECTRICITY प्रोड्यूस हो सके। इनके अंदर असल में होता है बड़ा सा पंखे के जैसे दिखने वाला डिवाइस जिसे हम कहते हैं टरबाइन। इसे रोटेट करते हैं तो उत्पन्न होती है ILECTRICITY। अब इसे रोटेट करने के कई तरीके हैं, या तो पानी को गर्म करके भाप की तीव्र गति से इस पे मारा जाए, या गिरते हुए पानी का इस्तेमाल इस पे किया जाए, या तो इसे फिट कर दिया जाए किसी विंड मिल में जिससे ये हवा के कारण गोल गोल घूम सके और उत्पन्न कर सके ILECTRICITY। वैसे तरीका जो भी हो, ILECTRICITY उत्पन्न करने के लिए टरबाइन को घुमाना ज़रूरी है। अब सवाल ये है कि टरबाइन को घुमाने से ILECTRICITY कैसे उत्पन्न होती है? तो इसके पीछे टेक्नोलॉजी है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन यानी कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण, जिसे लगभग 200 साल पहले बताया था माइकल फैराडे ने। उन्होंने बताया किसी चालक को किसी चुंबकीय क्षेत्र में ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलाया जाए तो उसमें उत्पन्न होता है प्रेरित विभव बल। और यदि इस चालक तार को रिप्लेस कर दे हम एक आर्मेचर यानी कि आयताकार कुंडली से और इसे जोड़ दे टरबाइन से, तो टरबाइन के साथ साथ आर्मेचर भी रोटेट करेगा। यदि टरबाइन क्लॉकवाइज घूमेगा तो आर्मेचर भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही घूमेगा और इसमें प्रवाहित होगी प्रेरित विद्युत धारा, जिसकी मदद से हम अपने घर के ILECTRICITY अप्लायंसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस युक्ति को हम कहते हैं विद्युत जनरेटर। ये युक्ति घूर्णी गतिज ऊर्जा यानी कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करती है। अब ऐसे क्यों होता है, इसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं। इसके लिए ये देखते हैं कि जब आर्मेचर चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति करे तो किस दिशा में प्रेरित धारा प्रवाहित होती है। तो माना कि इस टरबाइन को क्लॉकवाइज दिशा में घुमाया जा रहा है तो आर्मेचर भी क्लॉकवाइज दिशा में ही घूमेगी। अब प्रेरित धारा किस दिशा में प्रवाहित होगी, तो इसके लिए हम फ्लेमिंग के राइट हैंड के नियम को देखते हैं। इसके अनुसार अंगूठे और सामने की दो उंगली को ऐसे खोलो कि तीनों एक दूसरे के लंबवत हो। तो अंगूठा बताएगा चालक तार की गति की दिशा और तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है और मध्यमा यानी कि मिडिल फिंगर चालक तार में उत्पन्न प्रेरित धारा की दिशा को बताती है। तो फिर इस पिंक तार में प्रेरित धारा की दिशा क्या होगी, इसको जानने के लिए हम अपने राइट हैंड को कुछ इस प्रकार रखेंगे कि अंगूठा इस पिंक तार की गति की दिशा को दर्शाएगा और तर्जनी इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को
और उस स्थिति में मध्यमा इस पिंक तार में उत्पन्न होने वाली प्रेरित धारा की दिशा को दर्शाएगी। तो चलो ऐसा करके देखते हैं। ये जो पिंक तार है ये ऊपर की ओर गति कर रहा है। हम देख सकते हैं अभी पिंक तार ऊपर की ओर आ रही है। तो मैं अपने राइट हैंड को ऐसे रखूंगी कि अंगूठा इस तार की गति को बताएगा ऊपर की ओर। अब ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में मेरी तर्जनी होगी तो मेरा हाथ कुछ इस प्रकार दिखेगा, यानी कि मध्यमा की दिशा इस स्क्रीन के लंबवत अंदर की ओर होगी। और इस तरह इस पिंक तार में प्रेरित धारा की दिशा इस तरह होगी, यानी कि इस स्क्रीन के लंबवत अंदर की ओर। अब इसी प्रकार इस नीले तार में प्रेरित धारा की दिशा को निकालते हैं। ये जो नीली तार है ये नीचे की ओर गति कर रही है। इसका मतलब अब मुझे अपने राइट हैंड के अंगूठे को कुछ इस प्रकार रखना है कि इसकी दिशा नीचे की ओर हो। चुंबकीय क्षेत्र तो अभी भी उसी दिशा में है, तो मेरे राइट हैंड को कुछ ऐसा दिखेगा। तो इस बार मेरा मिडिल फिंगर यानी कि मध्यमा ये स्क्रीन के लंबवत बाहर की ओर पॉइंट आउट करेगा। तो इस तार में प्रेरित धारा की दिशा स्क्रीन के लंबवत बाहर की ओर होगी। तो हमने देखा इस तार में ऊपर की ओर गति करें तो तार में प्रेरित धारा की दिशा स्क्रीन के लंबवत अंदर की ओर होगी, और यदि ये तार नीचे की ओर गति करे तो प्रेरित धारा की दिशा स्क्रीन के लंबवत बाहर की ओर होगी। अब मैं अपने हाथों को हटा देती हूँ और प्रेरित धारा के लिए तीर के निशान का उपयोग करती हूँ। अब इसकी मदद से बाकी तार में भी प्रेरित धारा की दिशा को दर्शा सकते हैं। ये धारा ऐसे प्रवाहित होगी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर्किट तो इनकम्प्लीट है तो धारा कैसे प्रवाहित होगी। तो यहाँ पर एक बाह्य परिपथ है जिसको मैंने अभी यहाँ नहीं दर्शाया है। अगर ये बाह्य परिपथ होगी तो प्रेरित धारा यहाँ से ऐसे प्रवाहित होगी और ये सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। अब ये कॉइल स्थिर है, स्थिर तो नहीं है, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है और जैसे जैसे ये पिंक वाली तार ऊपर जाएगी इसमें प्रेरित धारा स्क्रीन के लंबवत अंदर की ओर होगी और जैसे जैसे ये आर्मेचर ऊर्ध्वाधर यानी कि वर्टिकल हो जाएगा तो ये पिंक वाली तार नीचे की ओर गति करेगी। इस समय प्रेरित धारा की दिशा बाहर की ओर हो जाएगी। हमने देखा कि ऊपर की ओर जाने वाली तार में प्रेरित धारा अंदर की ओर होती है और नीचे की ओर आने वाली तार में प्रेरित धारा की दिशा बाहर की ओर होती है। इसका मतलब प्रेरित धारा की दिशा में परिवर्तन हो जाता है। जैसे ही आर्मेचर ऊर्ध्वाधर यानी कि वर्टिकल होता है उसके बाद इस प्रेरित धारा की दिशा में परिवर्तन हो जाता है। इस धारा की दिशा में इस प्रकार हम अंतर देख सकते हैं।
वैसे ये कॉइल स्थिर तो है नहीं। जब हम इसको एनिमेशन के द्वारा देखेंगे तो हम ये जानेंगे कि जब कुंडली वर्टिकल पोजीशन में आती है, इसकी गति रुक जा रही है, पर वास्तव में ऐसा नहीं हो रहा है। ये कुंडली तो रुकने का नाम लेगी ही नहीं और ये कुंडली लगातार घूमते रहेगी और धारा की दिशा इस आर्मेचर में लगातार हर वर्टिकल स्थिति के बाद बदलती जाएगी। अब सवाल ये है कि पिंक और ब्लू तार को बाह्य परिपथ से कैसे जोड़ा जाए, क्योंकि धारा को प्रवाहित करने के लिए परिपथ कंप्लीट होना जरूरी है। यदि इसे इस प्रकार से जोड़ा जाए तो हम देख सकते हैं कि जब ये कॉइल रोटेट होगा तो ये तार आपस में उलझने लगेंगे और ये परिपथ ज़्यादा देर तक नहीं चल पाएगा और ये कहीं ना कहीं ब्रेक हो जाएगा। तो हम इसके लिए ये धातु की रिंग लेते हैं जिसे हम स्लिप रिंग कहते हैं। ये पिंक और ब्लू वाली रिंग, ये पिंक वाली रिंग पिंक वाली तार से जुड़ी हुई है और ये ब्लू वाली रिंग ब्लू वाली तार से जुड़ी हुई है। इसका मतलब ये है कि ये रिंग इन तारों के साथ यानी कि इस आर्मेचर के साथ रोटेट करेंगे, यानी कि घूर्णी गति करेंगे। इन स्लिप रिंग से जुड़े हुए हैं कार्बन ब्रश। वैसे ये कार्बन ब्रश जुड़े नहीं हैं, वास्तव में ये सिर्फ अटैच है, यानी कि ये इनको सिर्फ छूते हुए हैं। इसको यदि हमको और क्लियर समझना है तो मैं आप लोगों को ये ब्रश और ये रिंग का चित्र दिखाती हूँ। जब ये रिंग घूम रहे हैं तो ये ब्रश इनके साथ नहीं घूम रहे हैं, आर्मेचर के साथ रिंग घूम रही है। कार्बन ब्रश की स्थिति जैसी थी वैसी ही रहती है, सिर्फ ये छूते हुए हैं इन रिंग को और ये इनके साथ नहीं घूमेंगे, जिसके कारण ये परिपथ ब्रेक नहीं होगा, ये परिपथ कंटिन्यूअस रहेगा। और इससे धारा पिंक वाली रिंग से होती हुई, बल्ब से होती हुई ब्लू वाली रिंग तक पहुंचेगी और ब्लू वाली रिंग से ब्लू वाले तार तक पहुँच जाएगी और ये सर्किट कंप्लीट रहेगा। अब जब सर्किट कंप्लीट होगा तो ये बल्ब जलेगा। अब हर ऊर्ध्वाधर स्थिति के बाद धारा की दिशा में परिवर्तन हो रहा है, तो इस परिवर्तन को दर्शाने के लिए हमने इस बल्ब में जो तीव्रता है उसके रंग को बदल दिया। एक चक्र में हम देख रहे हैं ये पीले रंग से जल रहा है और एक चक्र में ये नीले रंग से जल रहा है और उस समय हम देख सकते हैं कि इस तार में तीर के निशान में भी परिवर्तन हो जा रहा है।
और इस प्रकार की जो युक्ति है उसे हम कहते हैं एसी जनरेटर, क्योंकि ये कौन सी धारा को प्रवाहित कर रहा है? ये अल्टरनेटिंग करंट यानी कि प्रत्यावर्ती धारा को प्रवाहित कर रहा है। प्रत्येक अर्धचक्र के बाद यहाँ पर धारा की दिशा में परिवर्तन हो जा रहा है, जिसे हम इस पिंक और पीले लाइट से अच्छी तरीके से देख सकते हैं। यहाँ ऊर्ध्वाधर स्थिति के बाद आर्मेचर घूमते जा रहा है, धारा की दिशा में भी परिवर्तन होते जा रहा है, इस लाइट के कलर में भी परिवर्तन होते जा रहा है और ये युक्ति कहलाती है एसी जनरेटर, जिसे हम प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो के नाम से भी जानते हैं। अब इस व्यवस्था में हम थोड़ा सा परिवर्तन करते हैं। हम उस स्लिप रिंग के स्थान पर विभक्त वलय ले लेते हैं, मतलब रिंग को दो आधे आधे भागों में बांट देते हैं और उसको इन कार्बन ब्रश से जोड़ के देखते हैं और देखते हैं कि अब किस प्रकार धारा प्रवाहित होगी। अभी इस चित्र में हम देख सकते हैं कि धारा केवल एक ही दिशा में प्रवाहित हो रही है, मतलब हम देख सकते हैं पिंक वाली तार से ब्लू वाली तार और उसके बाद फिर सर्किट कंप्लीट हो रहा है। अब इसको जोड़ने के लिए हम स्लिप रिंग के स्थान पर इस्तेमाल करने वाले हैं विभक्त वलय। जैसा कि हर वर्टिकल यानी कि ऊर्ध्वाधर स्थिति के बाद धारा की दिशा में परिवर्तन हो जाता है। अब ये तार से जुड़े नहीं हैं तो जो नीचे की तार में हमने तीर का निशान दिखाया है वो एक ही डायरेक्शन में है। अब जब इसे हम विभक्त वलय से जोड़ेंगे, ये विभक्त वलय इस आर्मेचर के साथ घूमेंगे। पिंक वाली तार के साथ जुड़ा हुआ वलय हमेशा पिंक वाली तार के साथ ही घूमेगा और जो ब्लू वाली तार के साथ जुड़ा हुआ विभक्त वलय है वो हमेशा ब्लू वाली तार के साथ ही घूमेगा। पर ऐसी स्थिति में जब ये घूमेंगे तो ये तो तारों से अटैच हैं, तारों के साथ घूमेंगे, लेकिन ये ब्रश इनके साथ कनेक्टेड नहीं है, जुड़े हुए नहीं हैं। इस स्थिति में ब्रश की जो स्थिति है वो वैसी की वैसी ही बनी रहेगी और रिंग की स्थिति बदल जाएगी। जो गुलाबी वाला रिंग था पहले लेफ्ट साइड वाले ब्रश के साथ जुड़ा हुआ था, अब वो राइट साइड वाले ब्रश को छूने लगेगा। वैसे ही ब्लू वाला पहले लेफ्ट वाले ब्रश को छू रहा था, अब वो राइट वाले को छूने लगेगा। ऐसा घूमने पर आर्मेचर में हम देख सकते हैं धारा की दिशा परिवर्तित हो रही है, लेकिन वलय और ब्रश की स्थिति चेंज होने के कारण नीचे परिपथ में धारा की दिशा में कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा है। इसलिए हमने बल्ब को केवल पीले रंग से जलता हुआ दिखाया।
इस स्थिति में वलय घूम रहा है, रिंग घूम रही है और ये हमेशा एक ही ब्रश को छूती हुई है, जिसके कारण धारा की दिशा आर्मेचर में परिवर्तित होने पर बाह्य परिपथ में भी धारा की दिशा में परिवर्तन हो रहा है, जिसे हमने पीले और नीले लाइट से दर्शाया था। इसलिए इस युक्ति को हम एसी जनरेटर के नाम से जानते हैं, जिसमें धारा की दिशा में परिवर्तन हो रहा है, और इस युक्ति जिसमें बाह्य परिपथ में धारा की दिशा में परिवर्तन नहीं हो रहा है, उसे हम जानते हैं डीसी जनरेटर के नाम से, यानी कि दिष्ट धारा डायनामो के नाम से। ये दोनों ही युक्तियों में पूरी व्यवस्था एक जैसी है, फर्क होता है केवल स्लिप रिंग का और विभक्त वलय का। तो बच्चों, इस एनिमेशन के जरिए आपने जाना कि जनरेटर किस तरह से कार्य करता है। वैसे बच्चों, ये डायनामो दो प्रकार के होते हैं, एक एसी डायनामो और दूसरा डीसी डायनामो। हम जो शादी ब्याह में या किसी फंक्शन में देखते हैं वो एसी डायनामो होता है। तो आइए देखते हैं कि डायनामो वास्तव में किस प्रकार दिखता है। इतना बड़ा सा दिखने वाला ये मशीन बच्चों एसी जनरेटर है। हमने अभी उसका सैद्धांतिक कंस्ट्रक्शन देखा, उसमें हमने देखा एक आर्मेचर है और एक चुंबकीय क्षेत्र है। उस चुंबकीय क्षेत्र में आर्मेचर गोल गोल घूम रहा है। अब इसको यदि हम देखें तो शायद आप भी कंफ्यूज हो गए होंगे कि इसमें आर्मेचर कहाँ है और चुंबकीय क्षेत्र कहाँ है। तो जो इतना बड़ा सा दिख रहा है आप लोगों को, इसमें आ, जो आधा पोर्शन है ये डीजल इंजन है। एक्चुअली हम कहते हैं कि आर्मेचर को गोल गोल घुमाया जाता है, लेकिन उस सैद्धांतिक चित्र में हमने कहीं पे भी उस घुमाने वाली मशीन का जिक्र ही नहीं किया जिसकी सहायता से चुंबकीय क्षेत्र में रखा हुआ आर्मेचर घूम रहा हो। वो घुमाने वाली मशीन एक्चुअली यही है। यहाँ आधे से ज़्यादा पोर्शन में जो डीजल इंजन लगा है उसी की सहायता से आर्मेचर को घुमाया जाता है। अब ये आर्मेचर किधर होगा? अगर इस मशीन की बात करें तो ये जो पोर्शन आप लोग को दिख रहा है बच्चों, इस जाली के अंदर लगा हुआ है आर्मेचर और इसी के चारों ओर है चुंबकीय क्षेत्र, यानी यहाँ पर चुंबक लगे होंगे जो कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर रहे होंगे। और जब इसके अंदर, इस चुंबकीय क्षेत्र के अंदर आर्मेचर घुमाया जाएगा इस मशीन की सहायता से, इस इंजन की सहायता से, तब इसमें प्रोड्यूस होगा ILECTRICITY. और यही ILECTRICITY जब हमारे घर में लाइट नहीं रहती है तब हम इस जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, आपने शादी ब्याह में जनरेटर देखा होगा, जब बिजली नहीं रहती है तो उन जनरेटर को हम चालू करते हैं। किस प्रकार? उसमें एक रस्सी होती है जिसको खींचते हैं और लाइट वापस आ जाती है। पर इस मशीन में रस्सी जैसा आपको कहीं नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि ये मशीन बैटरी ऑपरेटेड है। जब इसको हम ऑन करते हैं तो बैटरी की सहायता से ये डीजल इंजन ऑन हो जाता है और फिर बाकी इसकी कार्यविधि शुरू हो जाती है। तो चलो बच्चों, इसको ऑन करके देखते हैं कि किस प्रकार ये चालू होता है।
बाप रे, देखा आपने, इस प्रकार की आवाज इस डीजल इंजन से आते हुए हमको नजर आती है और ये काम करने लगता है। तो बच्चों, इस डायनेमो को वास्तविक रूप में देखने के बाद हम इस डायनेमो को अपने क्लासरूम में, अपने स्कूल के लैब में बनाने की कोशिश करते हैं। तो आइए देखते हैं कि ये डायनेमो किस प्रकार बनाया जा सकता है, इसमें कौन-कौन सी चीज़ें इस्तेमाल होंगी और ये किस तरह से कार्य करेगा।
बच्चों, आप अभी डायनेमो या जनित्र के बारे में सुन रहे थे। डायनेमो या जनित्र एक ऐसा उपकरण है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आप जानते हैं यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कैसे परिवर्तित किया जाता है? जब कोई कुंडली चुंबकीय क्षेत्र में घूमती है तो कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसके कारण विद्युत धारा उत्पन्न होती है। चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन दो प्रकार से किया जा सकता है, चुंबकीय क्षेत्र में रखकर कुंडली को घुमाकर और कुंडली को स्थिर रखकर चुंबक को घुमाकर। आप अभी जो चित्र देख रहे थे उसमें चुंबक के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के बीच में कुंडली को घुमाने से कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन हुआ, जिससे विद्युत धारा उत्पन्न होती है। और हम यहाँ पर आपके सामने एक उपकरण लाए हैं जिसमें कुंडली को स्थिर रखा गया है। देखिए, ये कुंडली स्थिर है और इस डिस्क के पीछे सर्कुलर मैग्नेट्स लगे हुए हैं। हम यहाँ इन मैग्नेट्स को घुमाएंगे और देखते हैं कि किस प्रकार विद्युत धारा उत्पन्न होती है। जब हम इन मैग्नेट्स को घुमाएंगे तो यह कुंडली के ऊपर से तेजी से घूमते हैं, जिसके कारण कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होगा और विद्युत धारा उत्पन्न होगी। चलिए करके देखते हैं। ये देखिए, इसे मैं तेजी से घुमा रही हूँ। ये देखिए क्या हो रहा है, एलईडी लाइट जल रही है। ये कैसे जली? जब विद्युत धारा उत्पन्न हुई, यानी कि चुंबक को घुमाने पर यहाँ पर कुंडली से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या में परिवर्तन हुआ और विद्युत धारा उत्पन्न हुई और ये एलईडी लाइट जल गई। ये जो धारा उत्पन्न हो रही है ये दिष्ट धारा है, क्योंकि कुंडली के सिरे जो हैं वो चुंबक के ध्रुव के सापेक्ष स्थिर है, यानी कि जो सिरा धनावेश दे रहा है वो सदैव धनावेश देगा और जो सिरा ऋण आवेश दे रहा है वो सदैव ऋण आवेश देगा, यानी कि यह दिष्ट धारा है। और ये जो जनित्र आप देख रहे हैं यह दिष्ट धारा जनित्र है। तो बच्चों, आपने ये देखा कि जनित्र में विद्युत धारा कैसे उत्पन्न होती है।